Let's do question number 4th of exercise 3B, that is whole numbers. Question number 4th is determine each of the sum given below using suitable rearrangements. हमें इन सब का सम निकालना है, किस तरीके से इनको ऐसे अरेंज करें कि हमारा सम करना इजी पड़ जाए। तो फर्स्ट पार्ट है हमारा 953, 953 प्लस 707 एंड 647। तो अगर आप देखेंगे यूनिट डिजिट इसकी 3 है और इसकी 7 है, तो हमें पता है 7 प्लस 3 हमारा 10 हो जाता है, राइट। तो ऐसे अरेंज करें कि हमारा ये 0 0 की फॉर्म बनती चली जाए। लेकिन अगर आप इन दोनों को ऐड करेंगे तो 7 प्लस 3 तो 10 हो जाता है, फिर आपको ये वाला भी ले सकते हैं और ये वाला भी ले सकते हैं। लेकिन अगर आप ये वाला लेंगे तो ज़्यादा इजी पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसकी यूनिट डिजिट 3 है, इसकी 7 है, तो 10 हो गया, कैरी 1 गया, तो ये 6 प्लस 4 अगेन 10 की फॉर्म ले लेगा। इसलिए हम कौन सा नंबर लेंगे, ये और ये लेंगे पहले। तो हमने ब्रैकेट में कर लिया, इक्वल टू लगाना ना भूलें, 953 प्लस 647 और बाद में ऐड किया 707 को। तो ये कौन सा लॉ हो गया हमारा, ये हो गया by associative law of addition. Associative law लिख दीजिए या पूरा एसोसिएटिव लॉ ऑफ एडिशन लिख दीजिए, both of them are correct. तो अब मैंने ऐड किया 7 प्लस 3 10 हो गया, कैरी 1, 6 प्लस 4 अगेन 10 हो गया, कैरी 1 और ये आ गया 16 प्लस 707। तो हमारा आ गया 0 7 as it is, 6 plus 7 हमें पता है 13 होता है, कैरी 1 एंड 2, तो 2307 is the answer. Let's do second part. Second part is 1983 plus 647, 1983 plus 647 plus 217, 217 plus 353। तो अब देखिए क्या करेंगे, या तो इन दोनों को ऐड कर लीजिए या इन दोनों को ऐड कर लीजिए और इन दोनों को एक साथ ऐड कर लीजिए, कुछ भी कर सकते हैं हम। तो हमने क्या किया, देखिए यहाँ पे 3 प्लस 7 किया तो 10 हुआ, तो यहाँ पे 1 आ गया, ये आ गया 9 प्लस 4 13 बैठा है। लेकिन अगर हम इन दोनों को करते हैं तो ये आ गया 10 और फिर आगे 10 की फॉर्म ले रहा है क्योंकि एक कैरी आ रहा है, तो 1 plus 8 is 9, 9 plus 1 is 10, right. तो हमने ब्रैकेट्स में ले लिया 1983 प्लस 217 प्लस आप 647 प्लस 353 को ऐड कर लीजिए। यहाँ पे हम सिंपली रीअरेंजमेंट कर रहे हैं। तो अब देखिए 7 plus three is ten, zero carry one, eight plus one is nine, nine plus one is ten, carry one, ten हो गया कैरी 1 से, ten plus two is twelve, carry one and two plus. अब यहाँ देखेंगे seven plus three is ten, carry one, four plus one is five, five plus five is ten, carry one. अब ये आ गया seven plus three is ten, तो ये सिंपली आप लिख सकते हैं इसको 3200। रीअरेंजमेंट का ये फ़ायदा हुआ, आपको फर्स्ट टाइम देखना पड़ा आपको कौन कौन से पेयर्स लेने हैं, बाद में ऐड करने में कुछ नहीं देखना पड़ा। हमें पता है 2200 में 1000 ऐड करेंगे तो वो कितना आ जाएगा, 3200 is the answer. Let's do next part. Next part is 15409 plus 278, 409 plus 278 plus 691 and 422। चलिए अब इसमें देखते हैं कौन कौन से लें। 9 है, 9 के साथ 1 ऐड करेंगे तभी 10 बैठेगा, तो सिंपली पता चल गया ये दोनों पेयर्स ऐड करने हैं और ये दोनों पेयर्स ऐड करने हैं। तो हमने ले लिया 15409 प्लस 691 एक साथ ले लिया, प्लस ही हो रहा है, और 278 में हम 422 ऐड कर देंगे, तो ये कितना आ गया, 9 plus 1 is 10, carry 1, 9 plus 1 is 10, 9 plus 1 is 10, carry again 1, अगर 4 plus 6 is 10, again 1 carry थी तो 11 हो गया, 6 एंड 1 प्लस, अगर अब यहाँ देखेंगे 8 plus 2 is 10, carry 1, now 7 plus 1 is 8, 8 plus 2 is 10, again carry 1, 3 plus 4 is 7, ये आ गया। तो हमें पता है 16800 is the answer. Let's do fourth part now. Fourth part is 3259, 3259 plus one triple zero one plus two six four one and 4 times 9, 2 6 4 and 4 times 9। अब इसमें कौन-कौन से ब्रैकेट्स लेंगे ये देखते हैं। तो देखिए अगर मैं ये दोनों एक साथ लेती हूँ तो देखिए 9 प्लस 1 10 होते ही एक एक 1 1 कैरी होते चला जाएगा, 0 0 होते चले जाएंगे। तो इसका मतलब हमें ये दोनों और ये दोनों लेने हैं ब्रैकेट्स। तो हमने यही किया, हमने 3 2 5 हमने three two five nine plus किया टू सिक्स फोर वन में और हमने one ten thousand one plus nine thousand nine hundred ninety nine को आपस में ऐड किया, तो ये कितना आ गया? Nine plus one is ten, carry one, one plus five is six, six plus four is ten, carry one, two plus one three हो गया, three plus six is nine and five plus. अब देखिए अब कितना आ गया, ये देखिए nine plus one is ten, carry one, ten हो गया, अगेन कैरी वन हो गई, अगेन टेन हो गया, कैरी वन हो गई, and nine plus one is ten, carry one हो गई, टू ट्वेंटी थाउजेंड हो गया। अब ये कितना आ गया, two five nine double zero is the answer. Let's do fifth part now. Fifth part is one two three four plus ninety six, ninety seven, ninety eight and ninety nine. तो चलिए करते हैं। फिफ्थ पार्ट है हमारा one plus two plus three plus four plus ninety six plus ninety seven plus ninety eight plus ninety nine. अब हमें पता है नाइन्टी नाइन के साथ वन ऐड करेंगे तो हंड्रेड बैठेगा, तो हंड्रेड बैठेगा, प्लस अगर हम नाइन्टी एट में टू ऐड करेंगे तो हंड्रेड बैठेगा, नाइन्टी सेवन में थ्री ऐड करेंगे तो हंड्रेड बैठेगा, और नाइन्टी सिक्स में फोर ऐड करेंगे तो हंड्रेड बैठेगा। तो देखिए ये हंड्रेड हंड्रेड के पेयर्स बना लिए हमें, हमें देखते ही पता चल गया कि ये वन नाइन्टी नाइन में ऐड होगा, नाइन्टी टू में टू ऐड होगा, ये देखते ही पता चल रहा था, राइट। तो अब ये कितना आ गया, hundred plus hundred plus hundred plus hundred. तो हमें पता है फोर टाइम्स हंड्रेड ऐड करेंगे तो आंसर आएगा four hundred is the answer. Let's do next part, last part. Last part is two plus three plus four plus five, forty five, forty six, forty seven, forty eight. Sixth part कर रहे हैं, two plus three plus four plus five plus forty five plus forty six plus forty seven plus forty eight. तो अब इसमें हमें दिख रहा है फोर्टी एट में हम टू ऐड कर सकते हैं फिफ्टी ऐड, फिफ्टी बनाने के लिए। इसी तरीके से फोर्टी सेवन में थ्री ऐड कर सकते हैं, इसी तरीके से फोर्टी सिक्स में फोर ऐड कर सकते हैं और इसी तरीके से फोर्टी फाइव में फाइव ऐड कर सकते हैं। तो ये कितना कितना बन रहा है, हर एक में फिफ्टी फिफ्टी बन रहा है। Forty eight plus two is fifty, forty seven plus three is fifty, forty six plus four is fifty and forty five plus five is fifty. तो कितना हो गया ये, टू हंड्रेड is the answer.